नमस्कार, Newsclick में आपका स्वागत है। Khoj Khabar कार्यक्रम में हम चर्चा करेंगे देश दुनिया की ऐसी खबरों की जो अहम हैं, मानीखेज हैं और जिन्हें बताया जाना, शेयर करना ज़रूरी है। कैफ़े कॉफ़ी डे के मालिक वीजी सिद्धार्था की आत्महत्या ने देश के अच्छे खासे हिस्से को स्तब्ध किया है। देश जिस भीषण आर्थिक मंदी, कर्जे, दिवालियेपन की ओर जा रहा है, उसकी भयानक तस्वीर पेश करती है ये आत्महत्या। जिस देश में तीन लाख से अधिक किसान आत्महत्या कर चुके हैं और यह आंकड़ा शर्मनाक ढंग से लगातार बढ़ता जा रहा है। अकेले महाराष्ट्र में पिछले तीन सालों में जो सरकारी आंकड़ा है उसके मुताबिक बारह हजार से अधिक किसान आत्महत्या कर चुके हैं। वहां करोड़ों रुपए की कंपनी के मालिक युवा उद्यमी की यह जो आत्महत्या है, शायद देश के उस सेक्शन को देश के आर्थिक हालात पर सोचने पर विवश करे जिनके लिए किसान और मजदूर मायने नहीं रखते। उन्नाव की बहादुर बेटी रेप सर्वाइवर का जो संघर्ष बलात्कारी सत्ता से चल रहा है, उसे सलाम करते हुए उसके साथ आरोपी विधायक कुलदीप सेंगर की जो हत्यारी साजिशें हैं, जिनका कड़ा विरोध पूरे देश में हो रहा है, उसके साथ खुद को जोड़ते हुए भाजपा की जो साजिशें हैं उनकी भर्त्सना करते हुए इस कार्यक्रम का आगाज आज हम एक ऐसी खबर से करेंगे जो हर किसी के चेहरे पर हंसी और मुस्कुराहट लाने का मादा रखती है। यह खबर आई बहुत दूर से है, बहुत दूर से, दो देशों की सरहदों के बीच से। दो देशों के बीच जो सरहद है वहाँ एक दीवार बनी हुई है। जी हाँ, यहाँ हम बात कर रहे हैं मेक्सिको और अमेरिका की। यहाँ पर दीवार खड़ी की गई है और दीवार का मकसद ये है कि मैक्सिको से इलीगल माइग्रेंट्स अमेरिका ना पहुंचें। ये लंबी प्रक्रिया है और इसी पर हम देखते हैं कि लंबे समय से जो अमेरिकी राष्ट्रपति हैं Donald Trump, उन्होंने अपनी सियासत को खूब जहरीला बना रखा है। लगातार वे इसे बड़ा करने, ये जो दीवार की बात हम कर रहे हैं, इसे बड़ा करने, मजबूत करने और इस पे करोड़ों अरबों रुपए खर्च करने की बात कर रहे हैं और अपने चिर परिचित अंदाज में बाहर से आने वालों पर जहर उगल रहे हैं। इस नफरत का काट वहां के दो कलाकारों ने, आर्किटेक्ट ने पेश किया। बर्कले की यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के रोनाल्ड रील और सेंट जोस स्टेट यूनिवर्सिटी की वर्जीनिया सेन फ्रैचिलो ने हाथ मिलाया, दिमाग लगाया और इस दीवार पर बीचों बीच Seesaw लगाया। जी हाँ, Seesaw, जिसे हम देशी भाषा में झूमा-झूमी या ठीकी भी कहते हैं। गुलाबी रंग के तीन Seesaw लगाए गए। दोनों देशों के दिलों के बीच बच्चों को बैठाया गया।
दोनों तरफ से, दोनों देशों की तरफ से बच्चे आए, इस गुलाबी रंग के Seesaw पर बैठे, उनके माता-पिता आए, चाहने वाले आए, दोस्त आए और दोनों देशों के बीच दोस्ती को कायम करने वाले लोग आए और उन्होंने मिलकर जितना हवा अमरीकी सत्ता ने खड़ा किया था, जिस तरह से एक दूसरे को दुश्मन साबित करने की कोशिश की जा रही है, सबको एक पल में टाएं-टाएं फिस कर दिया। इसमें दोनों देशों के बच्चे जिस तरह से झूले पर झूलते हुए ये ऐलान कर रहे थे कि कोई भी दीवार, जी हाँ, सरहद और सरहद पर बनी दीवार कभी भी इतनी मजबूत नहीं हो सकती कि वो दिलों के प्यार को रोक पाए, खत्म कर दे। दोनों मुल्कों के बीच जो दोस्ती है वह कायम रख सकती है। आप देख सकते हैं कि यह वीडियो जो ज़बरदस्त ढंग से सराहा गया, पूरे दुनिया भर में वायरल रहा। इसमें Seesaw का एक छोर न्यू मैक्सिको के सनलैंड पार्क की ओर है, तो वहीं दूसरा मैक्सिको के अनप्रा में है। इस प्रयोग के बारे में रियल ने खुद कहा, उन्होंने इंस्टाग्राम में लिखा, इसे शेयर किया कि यह मेरे और वर्जीनिया के लिए ज़िंदगी का सबसे अतुलनीय अनुभव है। यहाँ एक कॉन्सेप्ट ड्राइंग, जी हाँ, ये ध्यान देने की बात है कि ये जो सारा ख्याल था ये कॉन्सेप्चुअल ड्राइंग से पैदा हुआ, जो 2009 के टीटर टॉटर वॉल से जन्म लिया ये पूरे इस अवधारणा ने, इस कॉन्सेप्ट ने। और फिर देखिए किस तरह का उल्लास, किस तरह का जोश वहाँ के लोगों में दिखाई दिया। लोगों ने किस तरह से इस प्रयोग को, जो बहुत ही छोटा सा था, सिर्फ तीन पिंक रंग के, गुलाबी रंग के तीन Seesaw, उन्होंने दोनों देशों के बीच जो इतना मिसट्रस्ट था, इतनी दुविधा थी, लोगों को लग रहा था कि वो एक दूसरे को देख पाएंगे कि नहीं देख पाएंगे, वहां बच्चों ने पहल की, बच्चे आए, दोनों तरफ से बच्चे Seesaw झूल रहे हैं, उनके माँ-बाप साथ हैं। आप जब वीडियो को देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि छोटी सी भी पहल अगर सही ढंग से की जाए, सही समय की जाए, तो देश के जो आवाम है वह इसका स्वागत करने के लिए तैयार होती है, क्योंकि दरअसल हम नफरत और युद्ध नहीं चाहते। ऐसे दौर में जब हमारे चारों तरफ, चाहे वो अपना देश हो, अमेरिका हो या बाकी दुनिया, हर तरफ नफरत और हिंसा का बोलबाला है, दिलों को दूर करने के लिए दीवारें बनाई जा रही हैं, कहीं डिटेंशन सेंटर बनाए जा रहे हैं, वहाँ किस तरह से जो समझदार नागरिक हैं, जो अमन पसंद लोग हैं, कलाकार हैं, वह क्या कर सकते हैं, इसकी यह बहुत ही एक दिलखुश बानगी है, बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, जिससे ये हम साबित कर सकें कि अगर हम अमन चाहते हैं तो हमारे लिए रास्ते अनंत हैं।
अपने देश असम से एक छोटी सी खबर देखने को मिली जो हिंदी अखबारों में तो नजर ही नहीं आई, अंग्रेजी अखबारों में नामालूम ढंग से कोने अतरे में छपी है, मानो खाली जगह भरने के वास्ते इसे जगह मिली है। लेकिन खबर बहुत अहम है। असम विधानसभा में एक सवाल के जवाब में वहाँ के जो पार्लियामेंट्री अफेयर मिनिस्टर हैं चंदन मोहन पटवारी, उन्होंने सदन को बताया कि पिछले तीन सालों में डिटेंशन कैंप में 24 लोगों की मौत हो गई है। ये 24 लोग आसाम फॉरेन्स ट्रिब्यूनल द्वारा इलीगल फॉरेनर्स, जी हाँ, इलीगल फॉरेनर्स घोषित किए गए थे। इनमें से सात सात मौतें 2018 और 2019 में, यानी अभी तक दर्ज की गईं। मारे गए इन 24 लोगों में से सिर्फ और सिर्फ दो लोगों का पता सरकार के रिकॉर्ड में Bangladesh के नाम पर दर्ज है, बाकी 22 लोगों का पता असम का ही है। यानी 22 लोग डिटेंशन कैंप में जो बंद थे उनके पास असम का पता था और वो पूरी कोशिश कर रहे थे कि साबित कर सकें कि वो लंबे समय से असम में रह रहे हैं, लेकिन वे डिटेंशन कैंप में बंद रहे और वहीं फना हो गए, वहीं मर गए। ठीक इसी समय एक और खबर सामने आई जिसमें असम सरकार ने डिटेंशन कैंप में तीन साल से अधिक समय से बंद घोषित विदेशी, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं Declared Foreigners, को रिहा करने का फैसला किया। हालांकि यह फैसला Supreme Court द्वारा निर्धारित शर्तों के अनुसार है, यानी वही लोग रिहा होंगे जो Supreme Court की जो शर्तें हैं उन्हें पूरा कर पाएंगे। यह फैसला पंद्रह इंसानों के लिए बहुत देर से आया। असम सरकार ने इस फैसले को सुनाने में इतनी देर कर दी कि जो पंद्रह लोग इस आज़ादी के हकदार थे वे मर चुके हैं। और ये हमारा नहीं, ये सरकार का आंकड़ा है। असम में चल रहे छह डिटेंशन कैंप गोलपारा, कोकराझार, सिलचर, डिब्रूगढ़, जोरहाट और तेजपुर में 938 लोग बंद हैं। इनमें से 335 लोगों को सरकार ने जो फैसला किया है वह इस रिहाई की श्रेणी में आते हैं। हालांकि इनमें से कितने रिहाई की जुड़ी हुई शर्तों को पूरा कर पाएंगे इसमें बहुत संदेह है, क्योंकि हर एक व्यक्ति की कैंप से रिहाई तभी हो सकती है जब वो दो भारतीय नागरिकों द्वारा एक एक लाख रुपए का बॉन्ड, पता और बायोमेट्रिक्स डिटेल दे, जो कि इन तमाम लोगों के लिए बहुत ही मुश्किल काम हो सकता है। लंबे समय से वे अंदर बंद हैं और दो भारतीय नागरिकों का आगे आकर एक एक लाख रुपए का बॉन्ड देना कितना संभव होगा यह तो आगे पता चलेगा।
NRC, national register for citizenship के आतंक तले जिस तरह से असम डूबा हुआ है, वहाँ का अल्पसंख्यक Minority जिस तरह से खौफजदा है, क्या वहाँ कोई इस तरह का Seesaw हो सकता है जैसा हमने देखा कि अमेरिका और मेक्सिको के बीच हुआ था? क्योंकि यहाँ पर भी पूरी को, पूरी कोशिश है कि एक अच्छी खासी आबादी को अपने ही देश में गैरकानूनी Declared Foreigners घोषित किया जाए, और ये संख्या लाखों में है। अगर वहाँ का दुख दर्द हम देख पाएं और महसूस कर पाएं कि वे भी भारत का हिस्सा हैं, तो शायद डेमोक्रेसी या जो जमहूरियत का सवाल है उससे हम अपना रिश्ता जिंदा रख पाएंगे। लेकिन धीरे-धीरे दिखाई दे रहा है कि इस तरह की जो मानवीय पहल है वह कम होती जा रही है या उसका जो पब्लिक स्पेस है वह कम होता जा रहा है। Khoj Khabar के इस एपिसोड में बस इतना ही। बना रहेगा ये सिलसिला, बना रहेगा हमारा और आपका साथ। अगले हफ्ते फिर करेंगे मुलाकात, फिर करेंगे Khoj Khabar. तब तक देखते रहिए Newsclick.